नमस्कार, मैं Bobby Jha, M N S news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की खास खबर। जम्मू कश्मीर में पुलवामा में मुठभेड़ में दो आतंकी ढेर, एक जवान शहीद। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में देर रात से जारी मुठभेड़ मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया। वहीं इस दौरान घायल हुआ एक जवान भी शहीद हो गया। पुलवामा के दलीपुरा इलाके में देर रात आतंकियों की मौजूदगी की गुप्त सूचना मिलने के बाद पुलिस और सेना की संयुक्त टीम ने सर्च अभियान शुरू कर दिया। इसी दौरान आतंकियों ने गोली चला दी। इसके बाद दोनों तरफ से गोलीबारी शुरू हो गई। सुरक्षा बलों की टीम ने दो आतंकियों को मार गिराया। दोनों का शव बरामद कर लिया गया है। मुठभेड़ के दौरान दो जवान और एक आम नागरिक जख्मी हो गए। बाद में घायल में से एक जवान ने दम तोड़ दिया। अन्य घायलों का इलाज अस्पताल में जारी है। पुलवामा इंटरनेट सेवा रोक दी गई है। बारह मई को जम्मू कश्मीर के शोपियां जिले में मुठभेड़ में लश्कर ए तैयबा के दो आतंकवादी मारे गए थे। मारे गए आतंकवादियों में एक पूर्व विशेष पुलिस अधिकारी भी शामिल था। इससे पहले दस मई को जम्मू कश्मीर के शोपियां में ही सुरक्षा बलों ने एक आतंकवादी को मार गिराया था। अब बौद्ध मंदिरों को निशाना बनाने की फिराक में आतंकी। पिछले महीने में श्रीलंका में हुए नरसंहार के बाद अब आतंकियों की नजर बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल की बौद्ध मठ और मंदिरों पर टिकी है। जानकारी के अनुसार बांग्लादेश का आतंकी संगठन जमात उल मुजाहिदीन बौद्ध मंदिरों को निशाना बनाने की फिराक में है। हालांकि श्रीलंका में ईस्टर के दौरान चर्च में हुए आत्मघाती हमले में ढाई सौ से ज्यादा लो, लोगों की जान चली गई थी। जानकारी के अनुसार जमात उल मुजाहिदीन ने महिला फिदायीनों की एक टोली बनाई है, जिन्हें हमले की खास ट्रेनिंग दी गई है। यह हमले बांग्लादेश और भारत में पश्चिम बंगाल के बौद्ध मठों और मंदिरों में हो सकते हैं। इस हमले को अंजाम देने के लिए जो प्लान बनाया गया है वो बेहद ही खतरनाक है। खुफिया जानकारी के अनुसार इन महिलाओं आतंकवादी को बौद्ध श्रद्धालु बनाकर मंदिरों और मठों में भेजे जाने की तैयारी चल रही है। जानकारी के अनुसार आत्मघाती हमले के लिए आतंकियों ने बुद्ध पूर्णिमा का दिन चुना है। हालांकि सामने आते ही हर तरफ खलबली मचा दी गई है। दिल्ली समेत यू पी के सात स्टेशनों को बम से उड़ाने की धमकी। दिल्ली समेत यू पी के सात स्टेशनों को बम से उड़ाने की धमकी मिलने के बाद प्रशासन की नींद उड़ गई है। पूरे परिसर में हड़कंप मचा दी गई है। इस लिस्ट में मेरठ, शामली, निजामुद्दीन और गाजियाबाद समेत दिल्ली और यूपी के सात स्टेशनों को बम से उड़ाने की धमकी मिली है। दरअसल बुधवार को एक पत्र पुराना गाजियाबाद स्टेशन पर रेलवे अधिकारियों के पास पहुंचा तो हड़कंप मच गया। हालांकि पत्र मिलते ही प्रशासन ने अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं जानकारी के अनुसार एस एस पी को भी बम धमाके की धमकी भरी एक मेल आया है, जिसके बाद भीड़ भीड़ भरे बाजारों में भी सुरक्षा बढ़ा दी गई है। खुफिया विभाग ने भी सतर्कता बढ़ा दी है। यह पत्र और ईमेल किसकी तरफ से भेजा गया है, इसकी पुलिस जांच कर रही है। इनमें किसी संगठन का नाम नहीं लिखा है। पत्र और ईमेल से धमकी भेजने वाले ने बहत्तर घंटे का अल्टीमेटम दिया है। सात स्टेशनों पर बम धमाके कर उड़ाने की धमकी दी गई है। स्टेशन पर सुरक्षा और बढ़ा दी गई है। प्लेटफॉर्म व सर्कुलेटिंग एरिया में चेकिंग बढ़ाई गई है। ट्रेनों में तैनात पुलिसकर्मियों को भी सतर्कता बढ़ाने और चेकिंग के निर्देश दिए गए हैं। ए टी एस, साइबर सेल और सर्विलांस टीमें जांच कर रही है। पता लगाया जा रहा है कि ईमेल कहां से और किसने भेजा है। इसके लिए ईमेल सर्विस प्रोवाइडर कंपनी का सहारा लिया जा रहा है। हालांकि गाजियाबाद स्टेशन को इससे पहले भी कई बार बम से उड़ाने की धमकी मिल चुकी है। तो MNS news live की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से M N S Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।